ओम नबस शिवाए! कई सालों के बाद जाकर के ऐसा विशेश और अद्बूत साबन का पवित्र महीना पड़ा है जो कि 31 अगस्त को समाप्त होगा दोस्तो साबन सुमबार का क्या कहना? यदि कोई कुबारी कन्या साबन सुमबार का ब्रत रख ले तो सुयम महादेप उसके लिए बर ढूनते हैं और वो बर कोई मामूली बर नहीं होता दोस्तो ऐसे में साबन के तीसरे सुमबार यानि 24 जुलाई को नमक का ये विशेश उपाई करने से राहु दोश, पित्र दोश, मंगल दोश, भयंकर से भयंकर शनी दोश, दोस्तो यहाँ पर सबसे एहम है काल सर्प दोश, जो की बोबी मातर इस नमक के उपाई से शेगर ही दूर हो जाता है दोस्तो नमक का ये उपाई हम भी जरूर करते हैं, सो पृतिशत आप धन बान हो जाएंगे दोस्तो मैं इश्वर की सौगन दिखाता हूँ, अगर आप धन बान ना हो जाएं तो मुझे बताना, नमक का ये उपाई आपकी काया पलट कर रख देगा भगबान भोलेनात आपसे प्रसन हो जाएंगे, माता पारबती दोनों हातों से धन की बरशा करेंगी, शाक शात, काल भी आपका कुछ नहीं कर पाएगा इस उपाई से कंगाल भी हो जाएंगे धनी, दिन दुगनी राच चोगनी होगी तरक की दोस्तो नमक में ऐसा क्या है, जो शीगर ही किसी भी ब्यक्ती को रंग से राजा बना देता है, माहा धनी बना देता है आखिर नमक में ऐसा क्या है, जो धन दौलत को तेजी से खीचने का काम करता है अगर आप नमक के पीछे की पड़ताल करेंगे और इसकी असलियत को जानेंगे तो आप भी हो जाएंगे महा धनी दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दें साबन के इस पावन पवित्र महीने में आपको भरोसा करना बहुत ही अबश्यक है क्योंकि भरोसे से ही इश्वर को पाया जा सकता है और भरोसा ही आपकी सचाई है भरोसा ही आपकी ताकत भी है अगर आपने इस उपाय पर भरोसा कर लिया तो आप शाक्षात महा देप की किरपा प्राप्त कर लेंगे क्योंकि भरोसे से ही सारी कार्य होते हैं और परिपुर्ण और सफल होते हैं और देखी दोस्तो भरोसे पर ही दुनिया कायब है अगर भरोसे नहीं तो ये दुनिया भी कब की नश्ट हो चुकी होती दोस्तो पुराने समय से नमक का इस्तिमाल किया जाता रहा है नमक ना केबल हमारे भोजन को स्वादिष्ट बनाता है बलकि नमक ना जाने कितने अंगिनत फाइदे हमें देता है अगर मनुश्य के अंदर नमक की कमी हो जाए तो बोस्ष शरीर कभी भी खराब हो सकता है माना जाता है कि नमक ना केबल हमारे जीबन का हिस्सा है बलकि नमक सबसे जल्दी करोड़ पती भी बना देता है नमक चमत कारिक रूप से लाप प्रदान करता है नमक के अंदर साकर आत्मक उर्जा का भंडार भरा हुआ है नमक रसोई घर की शान कहे जाने बाले अपने अंदर ना जाने कितने ही ऐसे रात छुपा कर बैठा है अगर जिस मनुश्य को पता चल जाए तो वो कभी भी करोड़ पती बन सकता है नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित हैं अगर जो मनुश्य इसे कर ले या अपना ले तो वो निश्ची तोर पर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है वो शीगरी ही धनी हो सकता है नमक का ये उपाय रातो रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है लेकिन दोस्तों याद रहे दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है दोस्तों भगबान शिप का जैकारा लगाते हुए बीडियो को शुरू करते हैं सची दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महा देप ओम नभशिबाय एक लाइक जरूर करें दोस्तों सबसे पहले जो उपाय हम आपको बताने बाले हैं वो आपकी काया पलट कर रख देगा आपको पूरी तरह से महा धनी बना देगा अगर आप सरकारी नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो ये नमक का बिशेश उपाय आपको पल भर में नौकरी हासिल करा देगा पक्षी ये उपाई नहीं आपके बंद किसमत के खोलने की चाबी है और ये महाचाबी दोस्तो इस उपाई को करने से चूकना मत नमक के इस उपाई से आप जो चाहोगे बो पाऊगी करोडों का खजाना भी आपको प्राप्त हो जाएगा यहां तक कि दोस्तो आप किसी को और प्रसनिता के साथ करें आपका काम उसी दिन से हो जाएगा दोस्तो देखिए सबसे पहले आपको बाजार से सादा नमक खरीदे लाना है यानि की डेली बाला जो की कुछ इस प्रिकार्ट से दिखता है आप हमारी वीडियो में देख सकते हैं तो बाजार से आप 11 रुप के इसी कोने में लाकर के चुप चाप सोंबार के दिन या फिर किसी विशेश अपसर पर या अमाबस्या पर या पुर्णिमा के दिन कभी भी आप ये उपाय करें आप जो चाहोगे वो आपको प्राप्त हो जाएगा तो घर के इस कोने में नमक को अपने सर के उपर से साथ बार उतार कर रख दें फिर उसके बाद आपको एक मंतर बोलना है नमक आप किसी भी पात्र में रख सकते हैं अब इस नमक को सिद्ध करना है वो मंतर मैं आपको बता रहा हूं ओम जूंग स्वाहा इस मंतर का आपको 108 बार या फिर 21 बार जाप करना है दोस्तों ये मंतर जिस कोने में आपकी परेशानी चुपी होती है आपकी गरीबी चुपी होती है आपकी काम्याभी का राज चुपा होता है पूरे घर का तमाम तरह का राज इसी कोने में होता है और ये आपके शरीर से लाकर के इस कोने में रख देता है आपको फिर से यही उर्जा बापस अपनी लेनी है तो आपको करना क्या है अगले ही दिन वो नमक उठा कर किसी नदी में बहा दें जैसे जैसे नमक घुलेगा उसी प्रिकार से आपकी तमाम परेशानिया बीमारिया नौकरी में रुकाबटे आना परिबार में कलेश होना परेशानी का सरपर चड़ना कर्ज का बोज हो जाना सब कुछ जैसे जैसे नमक घुलेगा उसी प्रिकार से आपकी परेशानी भी उस नमक के साथ घुल जाएगी और पानी में बहकर चली जाएगी और आपको एक साकार अत्मक्ता का संचार आपको अपने जीबन में प्राप्त होगा दोस्तों कहते हैं इस उपाय को करने के बाद कभी किसी से कहने नहीं चाहिए बिलकुल अपना काम करने के बाद आप अपने जीबन को बदलते हुए देखें ये उपाय करके हमारे साथ कई ऐसे लोग जुड़े हैं जिनका जीबन पूरी तरह से बदल चुका है आप भी अपन कमेंट में रिपलाई करके बता देंगे आपको तुरंत लाप हो जाएगा दोस्तों आप जानते हैं नमक का दूसरा उपाय दोस्तों किसी भी दिन चाहे सोंबार का दिन हो या रभी बार का दिन आप ये उपाय किसी भी हाल में कर सकते हैं तुरंत ही फल प्रदान करता है य 40 ग्राम डंठल बाली साबुत, लाल मिर्च, एक पैकिट, टाटा नमक, 100 ग्राम सर्सो का तेल और एक पानी की बोतल, इन सभी सामगरियों को एकतिरित कर लें, इसे आप किसी थैले में ले जाकर बुजुर्ग महिला या बुजुर्ग पुरुष को दान में दे दें और पर मुस्कान आ जाएगी, भगबान शनी आपके ऊपर किरपा दिरिष्टी बरसाएंगे, आपका ब्रस्पती मजबूत हो जाएगा, यहां तक कि आपका शुकर भी मजबूत हो जाएगा, दोस्तों ये उपाय इतने सारे लाप प्राप्त कराता है, जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकती, चाहे आपकी कितनी ही पुरानी गरीबी ही क्यों नहों, मातर इस उपाय को करने से दूर हो जाती है, दोस्तों ये उपाय मैं भी अबश्य करता हूँ, और मुझे इसका लाप पुन प्राप्त हुआ है, ये उपाय कभी किसी को बता कर ना करें, चुप चाप क करें, जो हमने आपको सामगरी बताई है, वो एक तरह की आपके लिए जड़ी बूटिया है, दोस्तों इनमें से कोई भी सामगरी मिस ना हो, सभी सामगरी पूरी होनी चाहिए, इससे आपका कभी अमंगल नहीं होगा, आप जिस भी काम में हात लगाएंगे, वो सफल हो जा ये उपाय मैं अबश्य करता हूँ, आप भी एक बार आजमा कर जरूर देखें, ये कारे करने से मुझे बहुत कुछ प्राप्त हुआ है, ये 100% सच है, दोस्तों विदेशी लोग हातों से नमक गिरने से अशुम मानते हैं, जोतिशास्तर के अनुसार, नमक को चंदर और श का कारण बन जाता है, नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी भूल कर भी नहीं रखना चाहिए, नमक को हमेशा काच के पात्र में ही रखना चाहिए, बहुत शुब माना जाता है, जब कोई व्यक्ति नमक को लोहे के बरतन में या प्लास्टिक के बरतन में रख देता है तो उसे गरीबी का सामना करना पड़ता है चंदर और शनी नाराज हो जाते हैं दोस्तो अकसर खाने में नमक कम हो जाता है और तब आप ऐसी इस्तिती में थोड़ा नमक लेकर खाने में डालते हैं और बाकी फेक देते हैं जो की बहुत ही अशुब माना जाता है नमक का गिरना बिलकुल भी अच्छा नहीं माना जाता बुलगारिया, यूकरेन और रोमानिय जैसे देशों में इसे दुरभागी और बिभात का सूचक माना जाता है भारत में इसका गिरना बहुत ही अशुब माना गया है नमक को गिराने से चंद्रम और शुक्र दोनों कमजोर हो जाते हैं जिसके कारण देवी लक्ष्मी भी साथ छोड़ देती है और आजीबन आपको गरीब रहना पड़ता है इसलिए नमक की कदर करें दोस्तों उधार कभी किसी का नमक नहीं खाना चाहिए कहते हैं नमक का हक अदा करना है इसलिए कभी किसी का नमक उधार मांगकर नहीं खाना चाहिए इससे उल्टा आपके बुरे दिन शुरू हो सकते हैं नमक हमेशा धन देकर ही खरीदना चाहिए इससे आपका चंद्र और शनी मजबूत होगा अगर आप गलती से भी किसी का नमक खाकर भूल गए है तब भी आपको शनी देप के प्रिकोप का सामना करना पड़ सकता है दोस्तो शास्तरों के अनुसार माना जाता है कि शाम के समय कभी किसी से नमक नहीं लेना चाहिए और नहीं देना चाहिए जब आप अपना नमक शाम के समय किसी और को दे देते हैं तो आपके घर की सुक समर्दी ही चली जाती है साथ ही साथ नमक लेने बाला भी बरबाद हो जाता है इसलिए शाम के समय नमक नहीं लेना चाहिए दोस्तो नमक मिले पानी से पोछा लगाने से दोपहर में जब कोई ब्यक्ती घर की साप सपाई करता है तब इससे घर में लक्षमी नहीं आलक्षमी का वास हो जाता है माता लक्षमी का वास उसी घर में होता है जिस घर की साप सपाई सुभा के समय होती हो शास्तरों के अनुसार माना जाता है कि सूरे उद्य होने से पहले घर का दर्बाजा खोल लेना चाहिए नहीं तो माता लक्ष्मी आपके घर में परवेश नहीं कर पाएगी और वो उसी घर में चली जाएगी जिसका दर्बाजा सूरे उद्य से पहले खुलता हो क्योंकि सूरे उद्य से पहले जब किसी का दर्बाजा बंध होता है तब भला माता लक्ष्मी आपके घर में परवेश क्यों करेगी आपने तो माता के आने का मारगी ही बंध कर दिया है इसी लिए सबेरे सबेरे दर्बाजा अबशी खोल दे और साब सपाई कर ले दोस्तो जादू टोना तंत्र मंत्र बुरी शक्ती बुरी हबा नजर दूश मात्र इस उपाय को करने से दो मिनट में सब ठीक हो जाएगा करे नमक का ये उपाय थोड़ा सा डेली बाला नमक लें और थोड़ा सा आटा लें साथ की संख्या में साबुत लाल मिर्चे लें उसमें डंठल होना चाहिए एक टुकड़ा कोईला लें और थोड़ी सी हल्दी अब इन सबी चीजों को कागज में लपेट कर उसकी नजर उतारें जिसे नजर लग गई हो सर के उपर से साथ बार घुमाएं और चुपचाप इसे अगनी में जला दें अगनी आप किसी पात्र में घर में ही जलाएं दोस्तों आप यकिन नहीं करेंगे एक मिनट में सारी नजर उतर जाएगी ये उपाए खोद हमारी माता जी हमारे उपर बरसों से करती चली आ रही हैं ये 100% कारगर सिध होता है इससे आपकी सभी मनोकामना उन्न हो जाएगी क्योंकि नजर से पत्थर भी तूट जाता है आप तो मामुली इंसान है ये तकीय के नीचे नमक रखकर सोने से जितनी भी आपके अंदर नाकारात्मक उड़ जा होगी ये उसको अपने अंदर सोक लेता है और आप सुभा के समय एक आनंदायक जीवन को महसूस करते हैं जब आप सोते समय तकीय के नीचे नमक रखे तो काले कपड़े में बांध कर ही रखें फिर इसे संभाल कर रख दें दोस्तो चाय में नमक नहीं डालना चाहिए बहुती अशुब माना जाता है चाय में नमक डाल कर पीने से आपके शरीर में कई घातक बीमारी पनवती है इससे आपका खून धीरे धीरे जलने लगता है, कम होने लगता है, आपकी हड़ियां कमजोर होने लगती है, चाय में भूलकर भी नमक कभी न डालें, इससे आपकी मिर्ट्यू भी हो सकती है दोस्तो खास कर शनिबार के दिन नमक का दान करना बहुत इशुब और मंगल कारी माना जाता है, इससे ब्यक्ति के सभी नब घ्रे शांत हो जाते हैं, शनिदेप की असिम किरपा इनके उपर बरसती है शनिबार के दिन नमक का दान करना आपके लिए खजाने का मारग है, आप कभी भी धनी हो सकते हैं, शनिबार को नमक अबश्य दान करें, दोल तो भूलकर भी ज़्यादा मातरा में नमक नहीं खाना चाहिए, इससे आपका शरीर नमक के साथ घुल सकता है, आपका खून सू शनिबार